नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है और लेकिन साथ ही कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों की वजह से 15 जनवरी तक चुनावी रैलियों पर रोक लगा दी गई है। अब बीजेपी ने इसका तोड़ निकाल लिया है। बीजेपी सांसद और गायक Manoj Tiwari ने जनता को लुभाने के लिए मंदिर बनने लगा है, भगवा रंग चढ़ने लगा है, गाना गाया है और ये गाना अभी लॉन्च नहीं किया है। Manoj Tiwari ने अपने गीत में अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के निर्माण शुरू होने पर प्रकाश डाला है। इतना ही नहीं, उन्होंने इस गीत में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav की टिप्पणी के लिए भी उन पर कटाक्ष कटी है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि भगवान कृष्ण उनके सपने में आते हैं और बीजेपी नेता ने ही गाने में काशी के भव्य मंदिर और मथुरा के मंदिर का भी जिक्र किया है। हालाँकि ये गाना अभी लॉन्च नहीं किया गया है। Manoj Tiwari के अलावा गोरखपुर के सांसद रवि किशन शुक्ला भी उत्तर प्रदेश के विकास का जिक्र करते हुए यूपी में सब गाना लॉन्च किया है। और आपको बता दें कि इसको लेकर भी उत्तर प्रदेश की 403 विधानसभा सीटों के लिए 7 चरणों में मतदान 10 फरवरी से शुरू होगा और यूपी में ही 7 चरणों में 10, 14, 20, 23, 27 और 3 और 7 मार्च को ही वोट डाले जाएँगे, जबकि वोटों की गिनती 10 मार्च को होगी। चुनाव आयोग ने कोरोना के मद्देनजर यूपी, पंजाब, गोवा, मणिपुर और उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव के लिए 15 जनवरी तक किसी भी राजनीतिक रैलियों और रोड शो की अनुमति नहीं दी है। कोविड 19 की बेकाबू रफ्तार के बीच ओमिक्रॉन के बड़े खतरे के बीच ही प्रयागराज के माघ मेले में कोरोना का बम फूटा है। माघ मेले में 38 और लोग कोरोना संक्रमण के शिकार हो गए हैं और पुलिस और पीएसी के 36 जवानों के साथ ही 38 और लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। और इसके बाद अब माघ मेले में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जो इक्यावन हो गई है। तो वहीं 50 से ज्यादा लोग संक्रमित होने के बाद माघ मेले में ही हड़कंप मचा हुआ दिखाई दे रहा है। कोरोना के इस विस्फोट के बाद से ही मेले में आयोजन पर ही फिर से सवाल उठने लग गए हैं। मेला शुरू होने से पहले ही 50 से ज्यादा लोगों के संक्रमित होने के मामले ने सरकारी अमले में मुश्किलें बढ़ा दी हैं। मेले में सभी जो श्रद्धालुओं का आना जो है वो शुरू हुआ है और 14 जनवरी को मकर संक्रांति पर कई लाख श्रद्धालु यहां पर पहुँच सकते थे। और इसके साथ ही 17 जनवरी को ही पौष पूर्णिमा से 1 लाख से ज्यादा संत महात्मा और श्रद्धालु यहाँ कल्पास करेंगे और मेले के आयोजन के लिए प्रयागराज में तंबुओं का अलग शहर बना बसाया गया है और सिर्फ ड्यूटी करने वाले कर्मचारियों में ही 50 से ज्यादा लोग संक्रमित पाए गए हैं। तो लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ में ही कोरोना का विस्फोट हो सकता है। कोरोना बम फूटने के बावजूद माघ मेले के हालात नहीं बदले हैं और मेला क्षेत्र में ही अब भी बिना रोक टोक के ही तमाम लोग एंट्री कर रहे हैं। आस्था के नाम पर लाखों की भीड़ जुटाना कोरोना के खतरे को दावत देने जैसा है। मेला क्षेत्र के साथ ही जिले में भी तीन सौ उनहत्तर लोग पॉजिटिव पाए गए हैं और प्रयागराज जिले में भी कोरोना के एक्टिव केसेस की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सभी राज्यों के प्रधानमंत्रियों के साथ मीटिंग करेंगे। ये बैठक सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ ही डेढ़ साढ़े चार बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी और देश में कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ रहे मामलों को देखते हुए राज्य द्वारा तरह-तरह के प्रतिबंध लगाए गए हैं। और इससे पहले पीएम मोदी ने भी रविवार को देश में कोविड 19 महामारी के हालात और स्वास्थ्य संबंधी बुनियादी ढांचे की चल रही तैयारियों और देश में टीकाकरण अभियान की स्थिति, ओमिक्रॉन के प्रसार की समीक्षा करने के लिए भी एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की थी। और इन्होंने ये इस दौरान ही इस स्तर पर ही स्वास्थ्य संबंधी पर्याप्त बुनियादी ढांचा सुनिश्चित किए जाने और वयस्कों के लिए टीकाकरण मुहिम मिशन मोड पर ही तेज किए जाने की अपील की थी। साथ ही उन्होंने कहा था कि राज्यों के हालात, तैयारियों और जन स्वास्थ्य सुविधाओं पर चर्चा के लिए मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक बुलाई जाएगी। कोरोना संक्रमण के मामलों में बढ़ोतरी के बीच ही देश में स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम मोर्चे के कर्मचारियों और अन्य गंभीर बीमारियों से पीड़ित 60 साल से ज्यादा आयु के मरीजों को टीकों की ऐतिहासिक खुराक दिए जाने की मुहिम शुरू हो गई है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अक्सर इस बात पर जोर देते रहते हैं कि टीकाकरण कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में ही सबसे प्रभावी हथियार है। साल 2020 में ही महामारी की शुरुआत होने के बाद से वो कई दफा मुख्यमंत्रियों के साथ बैठ के कर स्थिति की समीक्षा कर चुके हैं।